मौत को छोड़कर हर बीमारी की दवा है ये चमत्कारी जड़ी बूटी कलौंजी। नमस्कार भाइयों, बहनों और दोस्तों, Junglee Medicine में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको कलौंजी के बारे में बताने वाले हैं, जो दुनिया की हर बीमारी को दूर करने की क्षमता रखती है और ये एक बहुत ही अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर है। कलौंजी आपकी इम्यूनिटी को इतना बूस्ट कर देती है कि कोई भी रोग आप पर हावी नहीं होता है और यदि आ जाता है तो बहुत ही जल्दी दूर हो जाता है। कलौंजी का नाम तो आपने जरूर सुना होगा। कलौंजी एक प्रकार के पौधे के बीज होते हैं। इस प्रकार के इसके फूल होते हैं जिनसे कलौंजी के बीज प्राप्त किए जाते हैं। ये काले रंग के बीज होते हैं जो प्याज के बीजों की तरह दिखते हैं, लेकिन प्याज के बीजों से काफी भिन्न होते हैं। कलौंजी के बारे में काफी सारे रिसर्च हुए हैं जिनसे ये पता चलता है कि इसके अंदर सभी प्रकार के विटामिन मिनरल्स पाए जाते हैं और इसके औषधीय गुण भी इतने हैं जिसकी जितनी प्रशंसा की जाए उतनी कम है। वीडियो को अंत तक देखेंगे तो आज आपको विश्वास हो जाएगा कि कलौंजी कितनी फायदेमंद है। कलौंजी के बीजों से तेल निकाला जाता है जिसको कलौंजी ऑयल कहते हैं। यह कलौंजी का तेल सबसे आसान और सुविधाजनक होता है। इसको लेने का तरीका भी बहुत आसान होता है। इस कलौंजी के तेल के क्या-क्या फायदे हैं, कैसे उपयोग करना है और क्या नुकसान हो सकते हैं, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। अंत तक बने रहें। वैसे तो बाजार में काफी सारे कलौंजी के ऑयल आते हैं, लेकिन हमारे पास जो है Nature sure का कलौंजी ऑयल है। यह 100% शुद्ध है और इसकी जो बनाने की प्रक्रिया होती है उससे इसके औषधीय गुण बिल्कुल भी खत्म नहीं होते हैं। इसलिए सबसे ज़्यादा डिमांड Nature sure के kalonji oil की है। ये खाने में, लगाने में, दोनों में उपयोग किया जाता है। इसके 110 एम एल की कीमत मात्र 309 रुपये है, लेकिन उसके बाद भी यह आपको भारी डिस्काउंट के साथ मिलता है। इसका बेस्ट बाय लिंक या फिर इसके बारे में और अधिक जानकारी के लिए आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हैं। इसका डिस्काउंट लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यह एक जानी मानी और सर्टिफाइड कंपनी है। यह इस प्रकार की पैकिंग में आता है और यहाँ पर आपको इस प्रकार की बोतल निकलती है जिसके अंदर शुद्ध कलौंजी का तेल है। इसकी खुशबू नेचुरल है, इसमें किसी भी प्रकार का परफ्यूम वगैरह नहीं है, इसलिए आपको इसकी नेचुरल खुशबू आएगी। हो सकता है किसी किसी को ये थोड़ी अजीब लगे, लेकिन कुछ समय बाद यही खुशबू आपको अच्छी लगने लगेगी। तो चलिए अब बात करते हैं इस कलौंजी के उपयोग करने की विधि। उससे पहले हम जानते हैं कि इसके क्या-क्या बेनिफिट हो सकते हैं और इसके अंदर क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स होते हैं। दोस्तों, कलौंजी का तेल कैंसर, लीवर, लकवा, किडनी, बवासीर, गठिया, हृदय रोग, श्वेत प्रदर, पीलिया, हर्निया, थायराइड, मुहासे, मोटापा, diabetes, blood pressure, asthma, sugar, चेहरे की सुंदरता बढ़ाने के लिए, मिर्गी, मर्दाना कमजोरी, बालों का अत्यधिक मात्रा में झड़ना, गंजापन, याददाश्त की कमी, हाथ पैरों का सुन्न हो जाना, फेफड़ों का इन्फेक्शन, जोड़ों का दर्द, सर्दी, जुकाम, खांसी, नजला, अस्थमा, यूरिन इन्फेक्शन जैसी अनगिनत बीमारियों में उपयोग किया जाता है। यह एंटी एजिंग का काम भी करता है और इसको आप खा भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं। कलौंजी के अंदर आपको सभी प्रकार के विटामिन्स और मिनरल्स मिलते हैं, जैसे कि protein, calcium, carbohydrate, potassium, fibre, vitamin A, vitamin B six, vitamin B twelve, vitamin C, antioxidant, antibacterial, anti inflammatory, antiseptic आदि गुण इसके अंदर पाए जाते हैं।
तो चलिए अब बात करते हैं कि कलौंजी का तेल कैसे उपयोग किया जाता है। कलौंजी के तेल के सेवन करने की अलग अलग विधियाँ होती हैं और अलग अलग रोगों में आप इसका सेवन कर सकते हैं अलग अलग अनुपान के साथ। यदि किसी को पाचन की समस्या है तो गुनगुने पानी में एक चम्मच कलौंजी का तेल मिलाएं और उसमें काला नमक मिलाकर सेवन करने से पाचन संबंधी विकार दूर होते हैं और पाचन शक्ति मजबूत बनती है। जिन व्यक्तियों को ब्लड प्रेशर की समस्या है वह आधा कप चाय में आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर पी सकते हैं। दिन में एक या दो बार यह सेवन करने से ब्लड प्रेशर की समस्या ठीक हो जाती है। जो व्यक्ति अपने वजन को कम करना चाहते हैं, शरीर में एक्स्ट्रा चर्बी को घटाने के लिए एक गिलास गुनगुने पानी में नींबू के रस के साथ कलौंजी के तेल की कुछ बूंदें मिक्स करें और इसको थोड़ा-थोड़ा करके पीते रहें। इससे आपका वजन तेजी से कम होने लगता है। मानसिक विकारों को दूर करने के लिए भी कलौंजी का तेल बहुत ही फायदेमंद होता है। कलौंजी के तेल में पुदीने के पत्तों का रस मिलाकर पिलाने से मानसिक समस्याएं दूर होती हैं। आंखों की समस्याओं को दूर करने के लिए या आंखों की ज्योति बढ़ाने के लिए एक कप गाजर के जूस में आधा चम्मच कलौंजी का तेल और एक चम्मच शहद मिलाकर मिक्स करें और इसको सुबह शाम रोज पीते रहें। इससे आपकी आंखें हेल्दी होंगी। बढ़ती उम्र में आंखों की समस्याओं को ठीक करने के लिए यह बहुत ही अच्छा फायदा करता है। जिन व्यक्तियों को गंजेपन की समस्या है, बाल अधिक मात्रा में झड़ रहे हैं, वह इस कलौंजी के तेल का खाने में उपयोग कर सकते हैं। आधी से एक चम्मच मात्रा रोज गुनगुने पानी के साथ सेवन करें और इस तेल को सिर में लगाने से बालों की झड़ने की समस्या तुरंत ठीक होने लगती है। जिन व्यक्तियों को गठिया की समस्या है तो वहां पर कलौंजी के तेल में शहद और सिरका मिलाकर जहां पर भी दर्द है या समस्या है वहां पर लगाते रहने से गठिया के लक्षणों को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। त्वचा के दाग धब्बे, चेहरे के कील मुहासे दूर करने के लिए कलौंजी के तेल को लगाना और खाना चाहिए। वैसे तो कलौंजी के और भी काफ़ी सारे फायदे हैं जिनको आप गूगल करके देख सकते हैं। अब इसके नुकसान की हम बात करें तो इसके वैसे अभी तक किसी प्रकार के साइड इफेक्ट देखने में नहीं मिले हैं, फिर भी आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को कलौंजी के तेल के उपयोग से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ले लेनी चाहिए। कुछ लोगों को कलौंजी के तेल से एलर्जी हो सकती है या फिर जी मचलाना, उल्टी आना जैसे लक्षण देखने में आ सकते हैं, इसलिए पहले थोड़ी कम मात्रा में इस्तेमाल करें। कलौंजी का तेल ब्लड प्रेशर को कम करता है, इसलिए जो लो ब्लड प्रेशर वाले व्यक्ति हैं वह इसका उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें। इस तेल को हमेशा साफ सुथरी जगह पर ही रखें। इसके बाद भी यदि आपके मन में किसी प्रकार का कोई सवाल है, विचार है या फिर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसको खरीदने का बेस्ट बाय लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा देंगे, वहां पे क्लिक करके आप इसको घर बैठे ही मंगा सकते हैं। I hope की जानकारी आपके लिए फायदेमंद साबित होगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं आपको एक नई जानकारी के साथ। नमस्कार।